नमस्ते, ओवरव्यू में आपका स्वागत है। तीन विषय, क्या शंकराचार्य के अनुसार मोदी जी हिंदू विरोधी हैं? दूसरा, महाराष्ट्र में भुजबल शरद पवार की मुलाकात का क्या संदेश है? और तीसरा, क्या राजभवन बाहुबली निवास में बदलते जा रहे हैं? इन तीनों विषयों पर बात करने से पहले आपसे आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। मेंबरशिप का मतलब कि हर महीने आपको एक छोटी रकम हमें आर्थिक सहयोग के रूप में देनी होती है और अगर आप हर महीने का कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो वन टाइम एक बार एक मुश्त भी आप हमारा आर्थिक सहयोग कर सकते हैं। आपके इस आर्थिक सहयोग की हमें आवश्यकता है जिससे चैनल सुचारू रूप से चल सके। तो सबसे पहली बात, क्या शंकराचार्य के अनुसार मोदी जी हिंदू विरोधी हैं? तो अभी क्या हुआ कि एक बड़ी भोंडी, बहुत ही भद्दी और आ, किसी भी मोरालिटी, किसी भी सभ्य समाज के ऊपर धब्बे के रूप में मुकेश अंबानी ने अपने लड़के की शादी का एक बहुत ही भोंडा प्रदर्शन किया, बहुत ही भोंडा। और मैं भाई व्यक्तिगत रूप से बताऊं, मेरे बहुत से साथियों को ठीक नहीं लगेगा, लेकिन स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद जी जो बिल्कुल साफ-साफ बात कहने के लिए जाने जाते हैं, उनका उस शादी समारोह में उपस्थित होना मुझे थोड़ा चौंकाता था। मेरे, मेरे लिए चौंकाने वाला ये था कि उनके द्वार पे कोई जाए, वो आशीर्वाद दें, या वो कभी निकल रहे हैं किसी के यहाँ, बिल्कुल किसी भक्त के यहाँ जाएं, लेकिन उतने भोंडे वातावरण में अगर शंकराचार्य जी वहाँ उपस्थित हैं तो मेरे लिए वो थोड़ा कष्टकारी था। खैर, अब, अब मुक्तेश्वरानंद जी को हम सबने सुना था कि जब राम जन्मभूमि मंदिर का उद्घाटन हो रहा था तो उसमें बहुत स्पेसिफिक थे उनके हिसाब, उन्होंने साफ-साफ कहा था कि देखिए ये मंदिर पूरा नहीं हुआ है, ये मंदिर कोई जो, जो, जो धार्मिक मान्यताएं हैं, धार्मिक रीति रिवाज हैं, उसके हिसाब से इसका उद्घाटन नहीं हो रहा है और ये समय भी नहीं है। ये सारी बातें उन्होंने कही थी, लेकिन कौन सुनने वाला है। उन्होंने ये भी कहा था, अगर उस समय याद हो, कि इसका दुष्परिणाम झेलना पड़ेगा, और वो सामने सबके है कि क्या हुआ। स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद जी बद्रिका आश्रम वाले, ये नेक्स्ट डे मंडे को ये मातोश्री गए। मातोश्री एक समय आ, क्या अभी भी महाराष्ट्र सरकार में एक मतलब एक ऐसी जगह है जहाँ से पावर सेंटर है, और जब बाल ठाकरे साहब जीवित थे तो सब लोगों को वहाँ जाना होता था, उनसे आशीर्वाद लेने, डायरेक्शन लेने, गाइडेंस लेने। खैर, ये मातोश्री गए और उद्धव ठाकरे जी और उनके परिवार से मिले, उनको आशीर्वाद दिया और वहाँ से निकल के जब प्रेस वालों से मुखातिब हुए तो उन्होंने कई बातें कही।
इन्होंने ये बताया कि भाई इनका एक डिमांड बहुत दिनों से इधर आप देख रहे होंगे, ये सब कुछ कहने के बाद ही कहते हैं, सारी पार्टीज़ को ये एक कटघरे में लेते हैं और ये सबके लिए कहते हैं कि भाई इस देश में गौ हत्या रोकने के लिए किसी पार्टी ने कुछ नहीं किया और इनके हिसाब से गौ हत्या ही सबसे बड़ा घात ये बोलते थे। लेकिन वहाँ से जब पूछा गया तो इन्होंने उससे भी बड़ा घात विश्वासघात को बताया। उन्होंने कहा हिंदू धर्म में सबसे बड़ा पाप जो है वो विश्वासघात है और जो उद्धव ठाकरे के साथ हुआ। उन्होंने कहा कि हम सब हिंदू धर्म का पालन करने वाले लोग हैं और ये भी उन्होंने स्पष्ट किया कि जो उद्धव ठाकरे के साथ हुआ था, जब तक ये दोबारा फिर से मुख्यमंत्री की कुर्सी नहीं पा लेते हैं तब से ये जो पाप हुआ है और इससे जो पीड़ा हुई है वो समाप्त नहीं होगी। जब उन्होंने ये कहा, ये बिल्कुल स्पष्ट था कि विश्वासघात करने वाला हिंदू नहीं हो सकता है। तो विश्वासघात कौन किया था? बीजेपी की थी। और फिर उन्होंने कहा विश्वासघात सहने वाला ही हिंदू है। उनके अनुसार, शंकराचार्य जी के अनुसार उद्धव ठाकरे के साथ विश्वासघात हुआ है। विश्वासघात किसने किया? बीजेपी ने किया। बीजेपी के नेताजी कौन है? नरेंद्र मोदी साहब हैं। और ये बार बार इन्होंने नरेंद्र मोदी को निशाने पे लिया है। जब मैंने पहले भी बताया, जब राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा था तब भी मोदी जी ने बिना किसी के सुने आनन फानन में अपने मन से जो मन आया वैसे उद्घाटन किया। उस समय भी इन्होंने हिंदू धर्म की याद दिलाई थी और आज फिर इन्होंने उसी हिंदू धर्म की याद दिलाई कि किस तरह से आपने एक चुनी हुई सरकार के साथ विश्वासघात किया। उन्होंने एक चीज़ ये भी कही कि किसी भी सरकार को बीच में तोड़ना जनता का अनादर है। और फिर उन्होंने इसको कंक्लूड भी किया। उन्होंने कहा ये सारी चीज़ें जब हुई हैं तो इस चुनाव के ये रिजल्ट बताते हैं कि विश्वासघात हुआ था और इसीलिए बीजेपी की, उन्होंने उन्होंने नहीं कहा, लेकिन जिसका रेफरेंस ये है कि इसीलिए बीजेपी की इतनी कम सीटें आई हैं। एक बात और उन्होंने कही और ये ये इंपॉर्टेंट है, ये इसका इस ये बहुत पब्लिक डिबेट में नहीं आई है। 228 किलो सोना, 228 किलो को सोना केदारनाथ मंदिर से गायब हो गया है। और मोदी जी का क्या इसमें कंट्रीब्यूशन है कि मोदी जी ने केदारनाथ मंदिर में जो मतलब जहाँ पे शांति रहनी चाहिए, जहाँ पे कोई मैकेनिकल चीज़ें इस तरह की चीज़ें का कम से कम उपयोग होना चाहिए, वहाँ पे मोदी जी ने दो थार जीप पहुँचा दी हैं। ये ये बीजेपी और मोदी का कंट्रीब्यूशन है कि दो जीप पहुँच गई हैं। अब किसी को हेलीकॉप्टर से वहाँ भी दो कदम भी पैदल नहीं चलना पड़ेगा। मतलब थार को हेलीकॉप्टर में लाद फाद करके वहाँ पहुँचाने से ये कौन सा अचीवमेंट है, ये नहीं समझ में आ रहा है। 228 किलो सोना गायब हो गया और सोना गायब आपके रिजीम में हुआ है, डबल इंजन की सरकार है, आप दोनों लोग इसके बारे में खामोश हैं। आप ये नहीं पता कर पा रहे हैं कि 228 किलो सोना कहाँ से गायब हो गया। आप आप किस हिफाजत की बात करेंगे, किसकी हिफाजत करेंगे? आपने तो जो मंदिर बनाया वो ऊपर से चू रहा है।
जो सैकड़ों साल, हजारों साल पुराना मंदिर है, वहां से आप सोना ही चोरा चोरी जो करके ले जा रहा है, उसकी आप पता नहीं कर पा रहे हैं। एक पुरानी कहावत सिर्फ कह, मैं कह दूं, चोर चोर मौसेरे भाई। खैर, एक और बहुत, मतलब ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि हिंदू धर्म खतरे में क्यों है। हिंदू धर्म खतरे में कोई जो मोदी जी डराते हैं ना कि ये मुसलमान अल्पसंख्यक की तरफ देखिए इनसे, हिंदू धर्म आप जैसे लोगों से से खतरे में है। बीजेपी के जो सो कॉल्ड प्रैक्टिसिंग भक्त हैं उनसे खतरे में है। एक केदारनाथ है, ज्योतिर्लिंग है, एक केदारनाथ बनाया जा रहा है दिल्ली में, और कांग्रेस ने कहा कि जैसे फ्रेंचाइजी नहीं होता है, हल्दीराम की एक दुकान वहां, हल्दीराम की दूसरी दुकान यहाँ, हल्दीराम की, उस तरह से केदारनाथ मंदिर के मॉडल यहाँ। अब वो कह रहे हैं नहीं, नहीं हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि जो बुढ़े लोग हैं जो चार चल फिर नहीं सकते वहां नहीं पहुंच, तो यहाँ आ जाएं। अरे भाई, हमारे घर में भी बुढ़े रहे हैं, मैं भी बुढ़ा हूं, अगर मन में श्रद्धा है तो यहीं से दर्शन। ये ये जो एक माहौल बनाने का काम कर रहे हैं मोदी जी, धर्म को जिस जिस तरह से बेचने का काम किया जा रहा है वो थोड़ा चिंताजनक है। दिल्ली में केदारनाथ मंदिर बन रहा है जिसका ठीक से विरोध हुआ है। तो अब दूसरी बात पे आते हैं, महाराष्ट्र में भुजबल और शरद पवार की मुलाकात का क्या संदेश है। बारामती में अभी जो भुजबल जी हैं, जो इस समय एनसीपी अजीत पवार के साथ हैं, वो शरद पवार से उनके घर पे मिलने गए। उनका ये भी बता दें कि जो भुजबल जी, छगन भुजबल जी, वो पहले शरद पवार के साथ, मतलब ये सब रहे थे, बाद में शरद ये अजीत पवार के साथ चले गए और वो टिकट मांग रहे थे नासिक लोकसभा से। वो टिकट उनको नासिक लोकसभा का उनको, मतलब ये लोग जब टिकट मांगते हैं तो मतलब टिकट दे दो, फिर हम अपने घर में लड़के को, लड़की को, बीवी को, बच्चे को, मामा को, मामी को, चाचा को, नाऊ ताऊ को, किसी को देंगे। वो टिकट नहीं मिला उनको, बड़ा गुस्सा थे। फिर एक सीट अजीत पवार को रोकने के लिए बीजेपी और अमित शाह जी ने एक सीट दे दी राज्यसभा की। अब अजीत पवार तो अजीत पवार, अजीत पवार ने वो सीट बजाय किसी और को देने के लिए अपनी पत्नी ही को दे दी कि तुम ही, वो राज्यसभा चली गई। अब उस समय से छगन भुजबल जी का थोड़ा मिजाज बिगड़ा हुआ था। और अभी क्या हुआ था कि वो बारामती में एक उन्होंने मीटिंग की थी, जो जैसा कहा जा रहा है, जो पेपर रिपोर्ट कर रहा है, बारामती की मीटिंग में उन्होंने कहा था, उन्होंने वहां पे शरद पवार के ऊपर हमला बोला था अभी एक दो दिन पहले, और उन्होंने वहां पे कहा था कि मैंने सारे ऑपोजिशन पार्टीज के लोगों से फ़ोन पे बात की थी, कोई आया नहीं, और फिर शरद पवार साहब अपने घर से बैठ के एडवाइस दे रहे हैं कि कैसे क्या करना चाहिए।
ऐसा माना जाता है कि वो शरद पवार के के पास इसलिए गए क्योंकि उनको ये समझ में आ गया था भुजबल जी को कि वो कुछ ज़्यादा बोल गए हैं और शरद पवार जी की जिस तरह की इज्जत है उस क्षेत्र में, उससे पार्टी को जो नुकसान होगा होगा उनके वो उनका भी व्यक्तिगत नुकसान होगा वोट के रूप में, पार्टी के रूप में, ताकत के रूप में, और शायद इस बात को अजीत पवार भी अच्छा नहीं माने थे। बात वो ये कहे, जब वहाँ से मिल के निकले तो उन्होंने ये बताया कि असल में ये ओबीसी हैं। इन्होंने कहा है जो मराठा और ओबीसी को आरक्षण को लेके जो खींचतान है, मैं उसके लिए शरद पवार जी के पास गया था कि भाई इस खींचतान को ज़रा कम करिए, आप बड़े लीडर हैं, आप इसमें इंटरवीन करिए, इस ये खींचतान थोड़ी सी कम हो। अब ये इसके लिए गए क्योंकि इसके लिए आप फिर एक दिन पहले उनको अटैक क्यों कर रहे थे? ये पहले भी इन्होंने सरकार में इनका शिंदे से दो दो हाथ करने का हुआ था। ये जो जब शिंदे जी मराठा आरक्षण दे रहे थे तो उस समय भी इस मामले पे इन्होंने इस्तीफ़ा दिया था, इस्तीफ़ा देने की धमकी दी थी कि मैं इस सरकार में, क्योंकि ये ओबीसी होते हैं, इनका मानना ये है, ओबीसी का मानना ये है कि ओबीसी की कॉस्ट पे ये आरक्षण दिया जा रहा है मराठास को, इसलिए उसके अगेंस्ट इन्होंने काफ़ी मुहिम चलाई थी। अब उसके बाद क्या हुआ था कि ये ऐसा माना जा रहा था कि जब शिंदे जी ये मराठा आरक्षण की बात कर रहे थे तो बीजेपी इनको सपोर्ट कर रही थी ओबीसी वाले आरक्षण के लिए। अभी के इलेक्शन में इन्होंने पब्लिकली ये कहा है छगन भुजबल ने, क्योंकि महाराष्ट्र में थोड़ा मुश्किल ये है कि कौन किसके साथ जाएगा ये लास्ट मिनट तक पता करना मुश्किल होता है। इन्होंने पब्लिकली कहा है कि एनडीए का जो 400 पार का नारा था उसकी वजह से हारना, वो एक बड़ा हार का कारण रहा है। और उन्होंने एक काम और किया था, जब अभी एक आपको अगर याद हो मुंबई में एक होर्डिंग गिर गई थी, उस होर्डिंग में काफ़ी लोग मर गए थे और बीजेपी उसमें बना रही थी इशू कि उद्धव ठाकरे की वजह से, उद्धव ठाकरे के रिजीम में, उसमें उन्होंने उद्धव ठाकरे का ठीक से बचाव किया था। उन्होंने कहा था कि उद्धव ठाकरे का इससे क्या लेना देना। फिलहाल भुजबल जी जब पवार से मिलने जा रहे हैं, छिहत्तर साल के ये हैं, तिरासी साल के वो हैं, पुराने वो हैं, तो इसको अनदेखा नहीं किया जा सकता है। इसको ये बिल्कुल नहीं किया जा सकता कि नहीं नहीं इसका कोई मतलब नहीं, माने तो निकाले जाएंगे। और महाराष्ट्र इलेक्शन से पहले ऐसी काफ़ी उम्मीद है कि जो बीजेपी का गिरता हुआ ग्राफ है वो और तेज़ी से गिरे, गिरेगा, क्योंकि अब लोग ये कह रहे हैं कि ये जो अब मुक्तेश्वरानंद और इस तरह की जो बातें हो रही हैं कि अब शायद जो एनडीए या बीजेपी है वो 50 सीट भी क्रॉस कर जाए महाराष्ट्र विधानसभा में तो वो बड़ी बात होगी।
अब तीसरी बात, क्या राजभवन बाहुबली निवास में बदलते जा रहे हैं? ये मैं इसलिए कह रहा हूं, आप किसी राजभवन को देख लीजिए, हर राजभवन में कुछ ना कुछ एक आदमी अपना अपना कुछ एजेंडा चला रहा है। लेटेस्ट रघुवर दास जी जो उड़ीसा के हैं उनके राजभवन की बात है, लेकिन उस पर आने से पहले मैं याद से दिला दूं, एक वो रवि कुमार जी थे, रवि जी तमिलनाडु में तहलका मचाए हुए हैं, उधर एक केरल में हैं आरिफ मोहम्मद खान, ये सब लोग मतलब जिनके लिए सुप्रीम कोर्ट से राज्य सरकारों को आना पड़ रहा है कि हमारा काम कैसे हो, हमारी फाइल कैसे क्लियर हो। फिर एक मनो, मैं रघुवर दयाल जी पे आऊँगा, मुख्य तो वही बात है। जम्मू कश्मीर के एक, एक उप, हालांकि वो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, वो 2021 में अपने लड़के का एंगेजमेंट कराते हैं दिल्ली से और फिर बिल देना भूल जाते हैं। ये पेपर की खबर मैं बोल रहा हूँ, लिखित वो है। फिर दिल्ली का जो कश्मीर का रेजिडेंट कमिश्नर होता है वो उनको पत्र लिखता है राजभवन को कि साहब आप पैसा तो दे दीजिए, 10 लाख रुपए आप नहीं दिए हैं। तो वो कहता है अच्छा अच्छा भूल गया था, भूल गया था। वो 10 लाख रुपया ही देना भूल गए थे। और देश के कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से किसी गवर्नर के लड़के की एंगेजमेंट का पैसा देना कितना गैरकानूनी है ये आप समझ सकते हैं। ये भारत सरकार का पैसा वहां दिया गया था। तो एक तो राजभवन हुआ है, वो अपना पिताजी का राजभवन है, तो शादी भी करो, ब्याह करो, सब करो। अब एंगेजमेंट में डीजे ईजे लगा ही होगा, वो डीजे ईजे का सब डांस फांस सब करो उसमें। अब एक साहब बोस साहब बैठे हुए हैं वहाँ कलकत्ता में, वो महिलाओं का यौन शोषण करते हैं और फिर आंख भी दिखाते हैं, कुछ नहीं हुआ उनका। यौन शोषण का कानून यह है कि अगर महिला ने रिपोर्ट लिखा दी तो आपको पहले गिरफ्तारी, उसके बाद वो यह है कि इम्यूनिटी है, हमें हमें गवर्नर है तो इम्यूनिटी है। तो एक गवर्नर साहब को लड़के का वो अपना एंगेजमेंट करो, एक गवर्नर साहब यौन शोषण करो। अब ये जो गवर्नर साहब रघुवर दास जी हैं, ये खुद नहीं, इनके लड़के हैं, इनके लड़के हैं ललित। ललित जी ट्रेन से आ रहे थे पुरी रेलवे स्टेशन पे दोस्तों के साथ, उनको दो गाड़ियां लेने गई, तो गुस्सा इसलिए हो गए कि बड़की वाली गाड़ी नहीं थी, बड़का गाड़ी नहीं भेजे, छोटी गाड़ी भेज दिए। अब राजभवन में मेरे ख्याल में छोटी गाड़ी कोई मारुति 800 तो रही नहीं होगी, या अल्टो फल्टो, अरे उनकी छोटी गाड़ी भी बड़ी गाड़ी के बराबर होती है। लेकिन उनको इतना गुस्सा आया कि जब वो राजभवन पहुंचे तो जो assistant section officer household section में थे राजभवन में, बैकुंठ प्रधान जी, उनकी उन्होंने उनके और उनके दोस्तों ने ठीक से पिटाई की, लात घूसे उनको ठीक से लगाए। ये 7 जुलाई की रात में उनकी पिटाई टाई की, इसलिए कि आपने गाड़ी बड़ी वाली क्यों नहीं भेजी थी। ये जो बैकुंठ प्रधान जी थे ये उड़ीसा सेक्रेटेरियल सर्विस के थे। इन्होंने 11 जुलाई को पुलिस कंप्लेन की, प्रिंसिपल सेक्रेटरी गवर्नर को लिखा, फिर ये गवर्नर साहब से ये और इनकी पत्नी भी मिले। गवर्नर साहब ने कहा कि मुझे कुछ टाइम दीजिए, मैं इस पर ज़रूर छानबीन करूंगा। फिर ये चीफ मिनिस्टर से भी मिले। इनके पीछे उड़ीसा सेक्रेटरियल सर्विस बिल्कुल ठीक से खड़ी हो गई और चीफ मिनिस्टर के पास इनको तबादला करने के अलावा और कोई चारा नहीं था। इनका तबादला गवर्नर हाउस से हटा के होम मिनिस्टर, मतलब जो वहाँ का गृह मंत्रालय है या गृह विभाग है, वहाँ कर दिया गया। और उड़ीसा सेक्रेटरियल सर्विस वालों के ने ये भी डिमांड की कि भाई अब गवर्नर राजभवन में कोई यहाँ का उड़ीसा ओएसएस जो बोलते हैं वहाँ का कोई कर्मचारी वहाँ नियुक्त ना हो। उम्मीद है कि वहाँ क्या होगा क्या नहीं होगा, कुछ दिन बाद लोग इसको भूल जाएंगे। लेकिन जो बात एक वो है कि ये सारे गवर्नर लोग स्टेट गवर्नमेंट कैसे चले, राज्य सरकार कैसे चले, उसको फैसिलिटेट करने के लिए जाते हैं, कोई स्मूथली चले, कोई दिक्कत ना हो। वो कहीं कोई यौन शोषण किया जा रहा है, कोई एंगेजमेंट किया जा रहा है, तो कोई फाइल दबाया जा रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि it is high time that we must understand the, मतलब एक we must discuss, इस देश का लोकसभा डिस्कस करे कि ये राजभवन के कितने पर काटने हैं, नंबर एक, और जो इनको एक ब्लैंकेट इम्यूनिटी दे रखी है, वो गांधी को गाली दे रहे हैं तो वो कुछ कर रहे हैं कि इनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं चल सकता है, उस पर भी कुछ एक नया विचार करे इस देश का लोकसभा और इस देश का, का सुप्रीम कोर्ट कि इन लोगों को जो ब्लैंकेट इम्यूनिटी है वो किन किन चीज़ों के लिए, किन चीज़ों के लिए नहीं है। क्या यौन शोषण भी करें तब भी इम्यूनिटी आप दिए रहिएगा, ये सोचने वाला प्रश्न है। Thanks so much, धन्यवाद।